हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Akhilesh sharma ice में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके जूते से जुड़ा है तरक्की का राज, भूल कर भी ना करें इसे नज़रअंदाज। बताने जा रहा हूँ दोस्तों, हमारे दैनिक जीवन में उपयोग की जाने वाली बहुत सी वस्तुएँ हैं, उनमें से कहीं ना कहीं हमारे भाग्य छुपा हुआ होता है। वास्तुशास्त्र के अनुसार चप्पल जूतों से भी हमारा भाग्य जुड़ा हुआ है, क्योंकि शनि देव का संबंध पैरों से होता है। जब हम बाहर से घर आते हैं तो चप्पल जूते पहन कर आते हैं। इन चप्पल और जूतों के साथ राहु केतु के दोष को भी घर में प्रवेश कर जाते हैं। आइए जानते हैं जूतों से जुड़ा है आपके तरक्की का राज। दोस्तों, कई बार शादी पार्टी या मंदिर में चप्पल और जूते चोरी हो जाते हैं, जिसका कुछ लोग बहुत पछतावा करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए और इसे वास्तुशास्त्र के अनुसार एक शुभ संकेत माना जाता है। जिन लोगों के चप्पल जूते शनिवार के दिन चोरी होते हैं, उनके लिए यह शुभ संकेत है और इस बात का संकेत है कि शनिदेव के दोषों को से आप छुटकारा मिल गया है। फटा हुआ जूता ना पहने। जब भी आप कोई नया या विशेष काम शुरू कर रहे हैं या नौकरी के लिए बाहर जा रहे हैं या इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो भूल कर भी फटे हुए जूते ना पहने। फटे हुए जूते से आपका भाग्य साथ नहीं देता है और ऐसे जूते आपको सफलता में हमेशा बाधक बने रहते हैं। गेट पर ना उतारें जूते। कभी भी अपने मुख्य द्वार के सामने जूते चप्पल ना उतारें और ना ही घर में आने वाले मेहमान रिश्तेदारों को चप्पल जूते मुख्य द्वार पर उतारने दें। ऐसा करने से घर का सौभाग्य और शांति कम होती और घर में नकारात्मक ऊर्जा आती है। पश्चिम दिशा में रखें जूते। घर में चप्पल जूते कभी भी उत्तर पूर्व दिशा में ना रखें। जूते चप्पल रखने के लिए हमेशा पश्चिम दिशा का चुनाव करें और चप्पल जूतों को हमेशा व्यवस्थित रूप से रखें। सही ढंग से रखें जूते चप्पल। घर में रखे हुए रखे कर चप्पल जूते कभी भी इधर उधर ना बिखरें, वरना घर में क्लेश और तनाव के वातावरण बना रहेगा और शनिदेव आपसे नाराज रहेंगे, जिससे घर की सुख शांति समाप्त हो जाएगी। ऑफिस में ना पहने भूरे रंग के जूते। जहां आप काम करने जाते हैं या ऑफिस में जाते हैं, भूल कर भी भूरे रंग के जूते ना पहने। जो लोग बैंकिंग एजुकेशन से जुड़े हैं उन्हें तो भूल कर भी भूरे रंग के जूते नहीं पहनना चाहिए। ऐसे लोगों के लिए काफ़ी या डार्क ब्राउन के जूते शुभ माने गए हैं। धन्यवाद।